नमस्कार मैं आत्री विश्वास रॉय वो चमतकार हो गया जिसके लिए हर हिंदुस्तानी पल के बिछाए बैठा था टोकियो ओलिम्पिक्स में गोल्ड का सपना पूरा हुआ आखरी लम्हों में वो गोल्ड जो भारत के लिए एक सपना होता है और ये करिश्मा किया है जावलिन थ्रूर नीरज चोपडा ने इतिहास में नीरज सिर्फ दूसरे भारतिय बन गए है जुन्होंने इंडिवीज्वल इविंट के गोल्ड जीत कर इतिहास के पन्नों पर अपना नाम सुनेहरे अक्षरों में लिख दिया है वो सपना पूरा कर दिया जिसका इंतिजार देश 2008 में अभिनव बिंदरा के बाद से देख रहा है 2017 में नीरज ने खुद लिखा था जब सफलता की ख्वाहे शाप को सोना न दे जब महनत के अलावा कुछ अच्छा न लगे जब लगातार काम करने के बाद भी थकावट न लगे समझ लेना कि सफलता का नया इतिहास रचने वाला है 2017 में नीरज चोपडा ने ये लाईने कही थी और 4 साल बाद इतिहास रच दिया उन्होंने 24 साल के हरियाना के इस शेर ने आज तिरंगे को सबसे उचा कर दिया है और हर हिंदुस्तानी को गर्व का अनमोल लम्हा दिया है टोक्यो में आगाज अगर मीरा बाई के सिलवर से हुआ है तो अंत नीरज के गोल्ड से हुआ थैंक यू नीरज आज मुझे और पूरे हिंदुस्तान को गर्व वाला शन देने के लिए नमस्कार